खान को तो दर्द हो रहा होगा, होना चाहिए हो, लेकिन हमारे नेताओं को क्यों दर्द हो रहा है डॉक्टर sambit Patra?
मैं एक छोटी सी बात बताऊं आपको, इमरान खान ने अपना कबर खोद दिया है ये ट्वीट करके।
जी।
मतलब इमरान खान पूरे विश्व का वो पहला राष्ट्र अध्यक्ष बना है जो कहता है कि मेरे देश में मुसलमानों का भी प्रोसिक्यूशन होता है। इंडिया भले मुसलमानों को क्यों नहीं नागरिकता दे रही है, मतलब राष्ट्राध्यक्ष खुद पाकिस्तान का मान रहा है कि चलो हिंदुओं के ऊपर तो होता है, सिखों के ऊपर तो होता है, जैनों के ऊपर तो होता है, बौद्धों के ऊपर तो मैं आतंकवाद करता ही हूं, मैं पारसियों को भी मारता हूं, मैं मुस-, ईसा-, ईसाइयों को मारता हूं, मैं मुसलमानों को भी मारता हूं, इनको भी इंडिया ले जाए।
कल तो ईसाइयों, ईसाई की लड़की को उठा लिया।
मतलब पहली बार ये, मगर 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 ये तो इमरान खान है, ये तो गीदड़ भपकी है ही।
जी जी
हमारे देश में कुछ ऐसे नेता हैं जिनके लिए कल अमित शाह जी ने भी कहा कि वो भी पाकिस्तान की बोली बोल रहे हैं। कल कपिल सिब्बल जी के बयान को आपने सुना, वह भी मोदी जी और भारतवर्ष को नाजी बता रहे थे और हिटलर बता रहे थे। कल जिस प्रकार से सदन के अंदर अपने ही देश को कुछ लोग हिटलरवादी और नाजीवाद के साथ कंपैरिजन कर रहे थे, मैं पूछता हूं ऐसा क्या कारण है जो हमारे देश के कुछ नेताओं की जुबान और इमरान खान की जुबान में कोई अंतर नहीं है, चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक का विषय हो, आर्टिकल 370 का विषय हो, ट्रिपल तलाक का विषय हो या सीएबी का विषय हो। इनको गद्दार कहना चाहिए, कहना चाहिए कि नहीं?
जी जी
ऐसे नेताओं को गद्दार कहना चाहिए।
जी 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 मैं जी जी मैं सीधा रुख करता हूं शोएब जमई साहब का। शोएब जमई साहब, आप काला कपड़ा डालकर बांधकर विरोध दर्ज करा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि आपके लिए भी एक काला दिन है और इमरान खान के लिए भी एक काला दिन है।
सबसे पहले मैं, तो मैं शुक्रिया अदा करना हूँ संबित जी का कि इन्होंने भी काला कपड़ा पहना है, शायद इशारों इशारों में विरोध कर रहे हैं इस बिल का।
अच्छा, मतलब ये आप विरोध के लिए नहीं डाल रहे हैं,
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब दूसरी बात,
मतलब आप ये विरोध के लिए नहीं डाले हैं ना, मान गए ना?
चलिए ठीक है, आइए आइए आराम से डॉक्टर साहब, आराम से, आराम।
तो आप गलती से कह रहे थे विरोध के लिए डाले, विरोध नहीं कर रहे हैं ये।
ये झूठ और भरम फैलाना बंद कीजिए amish devgan जी कि कोई मुसलमान पाकिस्तानी जो शरणार्थी जो हिंदू हैं, सुनिए सुनिए, वो हमने कभी भी, हमने कभी भी पाकिस्तानी शरणार्थियों की नागरिकता का विरोध नहीं किया है।
मैंने मुसलमान की बात नहीं करी, मैंने आपकी बात करी, और आप मुसलमानों के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है ना, ना आप मुसलमानों के नहीं है, ये हिंदुओं के नहीं है। लेकिन मेरा सवाल बड़ा दो टूक था, मेरा दो टूक सवाल था। इमरान खान भी विरोध कर रहे हैं, वो भी काला दिन बता रहे हैं, और आप लोग भी काला दिन बता रहे हैं, सिमिलैरिटी क्यों?
इमरान खान से इतना मोहब्बत क्यों आपको? बार बार नाम क्यों लेते हैं?
मेरे को मोहब्बत नहीं है, आप बताइए ना, जवाब दीजिए।
अरे बार बार नाम क्यों लेते हैं? हिंदुस्तानी की बात कीजिए ना। मैं एक बात कह रहा हूं क्लियर तौर पर, यहां पर हमारे,
इमरान खान को आप कुछ नहीं कहना चाहते, जो कह रहा है कि हम न्यू, मैं न्यूक्लियर वॉर करूंगा, रक्त रक्तपात होगा, उस पर आप कुछ नहीं कहना चाहते।
अरे सर थोड़ा भाषण कम कर लीजिए, हम लोग इन, इसके लिए हैं यहाँ पे, ये हैं उनके लिए, उनके लिए हैं
ये भाषण नहीं है, सवाल है, ये सवाल है, ये सवाल है, ये
ये ये
सुनिए
सवाल है।
अमीश भाई, ये इमरान खान को नहीं गाली
नहीं नहीं, आप आप हंसी
अमीश जी,
देंगे, क्यों छोड़ दीजिए ना इनको।
मजाक में सवालों को मत उड़ाइए, जी जी
अमीश जी, मैं क्लियरली कह दूं एक बात, ये साफ तौर पर, चूंकि हमारे हिंदू शरणार्थी भाई जो पाकिस्तान से आए हैं, यहाँ बैठी हैं, हमारी माएँ बहनें बैठी हैं, मैं साफ तौर पर कहता हूँ हिंदुस्तान का कोई भी मुसलमान आपकी नागरिकता देने का कोई विरोध नहीं कर रहा है। हमारा विरोध इस बात पर है कि इस बिल में जो क्लॉज है, जो एबेटमेंट का क्लॉज है, वो मुसलमानों के साथ भेदभाव करता है, इसलिए एनआरसी में आने वाले वक्त में प्रॉब्लम होगी। इसलिए मैं कहता हूं कि सावरकर की जो हिंदू राष्ट्रवाद की जो ख्वाहिश थी ना, उसको पूरा करने के लिए कल इसकी नींव डाली गई। इसलिए कल के दिन को काले इतिहास में काले अक्षरों से, काली स्याही और काली कलम से लिख देना कि कल हिंदुस्तान की, आजाद हिंदुस्तान का सबसे काला दिन था।
जी। Sambit Patra जवाब, आपने बात को रखा।
अमीश भाई, अमीश भाई न केवल मंच पे अपितु मंच के सामने भी ये बहुत हमारे लिए गर्व का विषय है। हिंदू भाई भी बैठे हुए हैं, सिख भाई भी शायद कोई होंगे, मैं देख नहीं पा रहा हूं, मगर मुसलमान भाई भी बैठे हुए हैं। ये हिंदुस्तान की सुंदरता है। मैं पूछना चाहता हूं कि ये जो कल बिल आया है, जिसको बहुत खराब कहा जा रहा है, कहा जा रहा है ये मुसलमान विरोधी बिल है, कोई भी मुसलमान यहां खड़ा होकर कह सकता है क्या कि उसका कौन सा अधिकार इस बिल से छीन लिया गया? क्या किसी मुसलमान के किसी भी एक राइट्स, कोई भी एक प्रिविलेज, कोई भी ऐसा अधिकार छीन लिया है इस बिल ने? क्या उस मुसलमान के ऊपर किसी प्रकार का कुठाराघात हुआ है? नहीं। यह बिल कहता है कि तीन मुस्लिम देश जो हमारे देश के बगल में है, पार्टीशन के समय वहां जिस प्रकार से माइनॉरिटीज थे उनके देश में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, बांग्लादेश, सर मैं आराम से, सर सर देखिए मैं बीच में नहीं बोल रहा था, अगर हम लोग सब एक दूसरे के पीछे बोलेंगे तो डिबेट नहीं हो पाएगा।
तेरह लाख घुसपैठियों को ये बिल कवर करेगा? पहले बताइए। आसाम नहीं डॉक्टर साहब एकदम वैलिड क्वेश्चन है।
आराम आराम से करते हैं, आरा, आर, आराम आप इसके बाद क्वेश्चन
अब
आसाम में जो
पूछिएगा, आराम
ऑडियंस से सवाल लिया है, ऑडियंस
तेरह लाख
आराम से,
से मैं सवाल
घुसपैठिए,
आराम आराम
जवाब लूंगा इस बात का।
तेरह लाख घुसपैठिए जो
जी
आराम आराम से सवाल
साबित
जी जी, मुस्लिम
पूछ लीजिएगा,
हुए हैं, क्या आ,
से सवाल पूछा गया, जवाब दीजिएगा।
आराम से सवाल पूछ लीजिएगा, आराम से सवाल पूछ लीजिएगा।
ये बिल उनको कवर, कवर करेगा या नहीं करेगा, या आप उनको बाहर भेजा देंगे?
जी जी देखिए ऐसे एक सेकंड, एक सेकंड कंप्लीट कर लो।
वैलिड सवाल है सर, बिल्कुल।
नहीं नहीं आप पूछिएगा, मैं जवाब दूंगा।
ओके,
नंबर एक, देखिए किसी भी मुसलमान का कुछ छीना नहीं है। हम यहां बात कर रहे हैं किसी को अधिकार देने का।
लेकिन छीनने की प्लानिंग हो गई है।
अमित भी, मैं भी बीच में बोल सकता हूं, मुझे लगता है आराम से बात करें।
ओके,
अमित शाह जी ने एक बड़ी बात कही, किसी का अधिकार छीनेगा नहीं। और अमीश भाई आप जरा पीछे मुड़ के देखें, ये जो दो माताएं पीछे बैठी हुई हैं, आप इनकी कहानी सुनिए। यहां जो लोग बैठे हुए हैं इनकी, आप इनकी कहानी सुनिए, किस प्रकार प्रताड़ना सहने के बाद ये हिंदुस्तान आई है, यहां की नागरिक बनी है।
साहिबा और राबेरी,
इस मां को अधिकार मिल जाएगा तो इनको क्या मुश्किल है? अगर उस उस मां को अधिकार मिल जाएगा उनको क्या मुश्किल है?
कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है जनाब।
आप बताइए, आप बताइए।
मैं तो इन मा, माता जी से पूछिए, कल मैं खुद आदर्श नगर गया था,
ठीक, एक सेकंड, एक एक सेकंड, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, आप सुन
नहीं
इनके आंसू पोंछी
लीजिए, सुन लीजिए,
नहीं नहीं नहीं,
हमने,
सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं
एक सेकेंड,
गले लगाया,
कंप्लीट, बहुत बढ़िया,
तो फिर इसको काला
इनके बच्चों को प्यार
तो बहुत
अध्याय क्यों कह रहे हैं
किया,
बढ़िया, तो बहुत बढ़िया,
आप? खुद मान रहे हैं इनको
और इन्होंने क्या मुझे
ठीक,
अधिकार मिलेगा, फिर
बताया,
ठीक है, ठीक,
काला अध्याय क्यों कह रहे हैं?
उन्होंने क्या बताया
एक सेकंड,
ठीक है, दस
कि
मैं पूरा ऐसे नहीं,
सेकंड दीजिए, फिर ऑडियंस, फिर ऑडियंस
जामई साहब आज तक,
जमाई साहब मैं भी बीच में बोल सकता हूं, रुक जाइए
इस पर क्या कहना चाहती है?
आज तक कोई भी बीजेपी का नेता इनका हालचाल पूछने नहीं आया पिछले छह सालों से।
जमाई साहब, फिर डिबेट, फिर डिबेट बिल्कुल, फिर फिर डिबेट नहीं, नहीं आप ही ने दिया है सिटीजनशिप, आप ही ने दिया है,
जी जी,
ये इनका ये, ये ड्रामा जो है ना नहीं चलेगा सर, ये ड्रामा नहीं चलेगा।
बहुत धन्यवाद। सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए। देखिए मैंने यहां पे, मैं
ए ए ए।
आप हालचाल उनका पूछने जाते।
एक सेकंड, एक।